लवली फ्रेंड्स, आप सभी का मोस्ट वेलकम है। मैं हूं astrologer Sunil Shastri और आप देख रहे हैं ज्योतिष से संबंधित कुछ विशेष जानकारियां। दोस्तों, जिन जातक और जातिकाओं की कुंडली में या फिर कोई ऐसी कुंडली आप देखें जिसमें इस तरह के योग आपको देखने को मिले तो इसका बहुत बड़ा प्रभाव होने वाला है और देखा जा सकता है इतना बड़ा प्रभाव कि आदमी, बहुत ही कम ऐसे आदमी होते हैं जो इस तरह की सोच को रखते हैं और इस तरह के कार्य जीवन में करते हैं। वो क्या है, जिन जातक या जातिकाओं की कुंडली में या फिर किसी की कुंडली में अगर आप ऐसा योग देखें, कैसा योग? योग इस प्रकार से है कि लग्न कुंडली के पहले घर में अगर दुष्ट ग्रह बैठे हों, क्रूर बैठ ग्रह बैठे हों, क्रूर प्लैनेट्स हों, और बारहवें घर में, उस कुंडली के बारहवें घर में शुभ ग्रह बैठे हों, दुष्ट ग्रह आपको पता ही है, शुभ ग्रह अगर बैठे हों और उसके अलावा उस कुंडली के सेकंड हाउस में, दूसरे घर में अगर दुष्ट ग्रह बैठे हों, समझ गए अब बात? पहले घर में दुष्ट ग्रह, दूसरे घर में दुष्ट ग्रह और बारहवें घर में शुभ ग्रह अगर बैठे हों तो ऐसी कुंडली का योग निकल के आता है पालक। संपूर्ण पृथ्वी पर प्राणियों, सभी प्राणियों का पालक ऐसा व्यक्ति होता है, यानी ज्यादा से ज्यादा, और ऐसे व्यक्ति को जो सोच होती है वो सार्वभौम होती है। सार्वभौम मतलब वो खुद करता है और दुनिया को चलाता है, दुनिया का पालक होता है, दुनिया का पालन पोषण करने वाला ऐसा व्यक्ति होता है। इसीलिए इसको पृथ्वी पालक भी कह सकते हैं। संपूर्ण प्राणियों का अधिक से अधिक पालन पोषण करने वाला यह व्यक्ति होता है। सो दोस्तों, अधिक जानकारी के लिए या फिर अपनी कुंडली एनालिसिस प्रेडिक्शन को जानने के लिए, रेमेडीज को जानने के लिए, अपनी कुंडली से संबंधित लाइफ से रिलेटेड कोई क्वारीज के लिए, आंसर के लिए आप हमसे बात कर सकते हैं। हमारे इन नंबर्स पर अपॉइंटमेंट बुक करके आप अपने बारे में जान सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के जरिए, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।